नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishantज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आज के वीडियो का टॉपिक है बौद्ध धर्म। आप सभी लोग जानते हैं, मैंने आपसे वादा किया था कि UPPSSCPET के सिलेबस पर आधारित एक एक वीडियो मैं आपको देने का प्रयत्न करूंगा। जितना मेरे अंदर सामर्थ्य है मैं वो करने का पूरा पूरा प्रयास आपके साथ करता हूं और आपका भी दायित्व तो बनता है कि हमारा उत्साहवर्धन करने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब के माध्यम से करें। आइए चलिए आज हम बात करते हैं बौद्ध धर्म के बारे में। मित्रों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, अगर आपने सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता की दोनों वीडियो नहीं देखी है तो जा करके देख लीजिएगा। 50 नंबर का जीएस आने वाला है, अ, UP PET के एग्जाम में, और अगर आप आने वाले समय में नौकरी के इच्छुक हैं उत्तर प्रदेश में, या उत्तर प्रदेश में नौकरी के इच्छुक हैं, या अपने परिवार का नाम रोशन करना चाहते हैं, तो UP PET क्रैक करना ही पड़ेगा, क्योंकि UP PET आपको एक रास्ता देगा उत्तर प्रदेश में नौकरी पाने का। मित्रों, सबसे पहले मैं बताता हूं, अब पीछे बैकग्राउंड में लेके चलता हूं। आप लोगों ने वैदिक सभ्यता पढ़ा, पूर्व वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल पढ़ा। उत-, पूर्व वैदिक काल में स्थिति तो समाज की सही थी, समाज दूषित नहीं था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में आते आते समाज दूषित हो गया। स्त्रियों की दशा में लगातार गिरावट आ रही थी। दहेज प्रथा, पर्दा प्रथा और सती प्रथा का, अ, प्रचलन शुरू हो गया था। राजा का पद वंशानुगत हो गया था। धीरे धीरे लोग अपनी मानसिकता की वजह से तुच्छ होते चले जा रहे थे। ऐसे में जो हिंदू धर्म उस समय का था, हिंदू धर्म उस समय का था, वह हिंदू धर्म धीरे धीरे विघटित होने लगा। अर्थात कई लोग ऐसे जन्म लिए जो अन्य धर्मों का प्रया-, प्रयास किए, ठीक है, अन्य धर्मों के उदय करने का प्रयास उन लोगों ने किया, क्योंकि हिंदू धर्म में कुरीतियाँ बहुत ज़्यादा फैल गई थी उत्तर वैदिक काल तक आते आते। इसी कड़ी में हम जानते हैं कि बौद्ध धर्म की उत्पत्ति होती है। मित्रों, बौद्ध धर्म के अगर परिचय की बात की जाए तो बौद्ध धर्म को उत्पन्न करने वाले जो थे उनका नाम था गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध ने बौद्ध धर्म का निर्माण किया था और बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार काफ़ी दिनों तक चलता रहा था, ठीक है। शुरुआत में बौद्ध धर्म अपने अच्छे लेवल पर था, लेकिन बाद में कोई भी धर्म होता है धीरे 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 उसका ऊंच और नीच वाला पीरियड आता रहता है। कभी वो चरमोत्कर्ष पर होता है तो कभी उसकी स्थिति गिरी हुई रहती है, ठीक है। इसी तरीके से हिंदू धर्म की स्थिति उस समय धीरे धीरे नीचे निम्न स्तर पे आ रही थी, क्योंकि हिंदू धर्म में कुरीतियां बहुत ज़्यादा स्थान बना ली थी, तो उस समय बौद्ध धर्म का उदय होता है। मित्रों, UPPSSCPET में बौद्ध धर्म आगे दिखा गया है, बुद्ध की जीवनी एवं शिक्षाएं, यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। सबसे पहले हम बुद्ध के बारे में अध्ययन करना प्रारंभ करते हैं। वन लाइनर मैंने लिखा है, बिल्कुल यहीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बुद्ध, भगवान बुद्ध का जन्म जो है पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व लुम्बिनी के कपिलवस्तु में होता है। मित्रों, लुम्बिनी कपिलवस्तु, कपिलवस्तु एक राज्य था, लुम्बिनी एक जगह का नाम था, वहीं पर पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में एक जन्म होता है। एक किंवदंती है, जातक कथा है, जिसके अनुसार ये बताया जाता है कि जब, अ, भगवान बुद्ध की माता महामाया जो है अपने नैहर जा रही थी। नैहर का मतलब होता है पीहर के घर, अर्थात अपने माता मायके जा रही थी। तो जब मायके जा रही थी तो बीच में एक लुम्बनी का वन पड़ता है, वहीं पर उन्हें प्रसव पीड़ा होती है और वहीं पर क्या होता है, बुद्ध, भगवान बुद्ध की उत्पत्ति होती है, अर्थात उनका जन्म वहीं पर होता है। और ऐसा कहा जाता है जातक कथाओं में भगवान बुद्ध ने जैसे ही जन्म लिया था उन्होंने सात कदम चला था और सात कमल के फूल में सात कमल के पुष्प जो है पल्लवित हो गए थे। इसी वजह से भगवान बुद्ध के जन्म को कमल के चिन्ह से प्रतिपादित किया जाता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं जन्म की जो एक गुत्थी थी उसे आप समझ गए होंगे। पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व लुम्बिनी के वन में कपिलवस्तु में उनका जन्म होता है। उनके मृत्यु की बात की जाए चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व कुशीनगर, उत्तर प्रदेश का जो कुशीनगर जिला है उसी में उनकी मृत्यु हो जाती है। चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, पाँच सौ तिरसठ से चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व उनकी मृत्यु होती है। उनके पिता की बात की जाए तो उनके पिता का नाम शुद्धोधन था और शुद्धोधन जो है कपिलवस्तु के राजा हुआ करते थे। देखिए, एक राजा का लड़का जो है सन्यासी बनता है तो कितनी बड़ी बात है। ठीक है, तो पिता जो है उनके शुद्धोधन थे और शुद्धोधन जो है कपिलवस्तु के राजा थे। जब भगवान बुद्ध की उत्पत्ति होती है, भगवान बुद्ध की जब उत्पत्ति होती है, उत्पत्ति के समय जब उनका नामाकरण संस्थान, नामाकरण किया जाता है तो उस समय एक पंडित जी आते हैं। उन्होंने बताया कि हाथ देख करके बताया लड़के का कि या, या तो लड़का एक बहुत बड़ा राजा बनेगा या तो बहुत बड़ा सन्यासी बनेगा। इसे देख करके उनके पिता बहुत चिंतित होने लगते हैं और लगातार इस चिंता में रहते हैं कि बेटे को किस तरीके से सन्यास से हटाया जाए और बेटे को किस तरीके से राजा बनने की दिशा में काम किया जाए। ठीक है, तो उसी कड़ी में वो लोग जो है सोलह वर्ष की अवस्था में ही उनका विवाह कर देते हैं। इनके जब पत्नी का नाम देखेंगे तो यशोधरा के साथ इसी के कारण, क्योंकि जो सन्यासी आया था उन्होंने बता के गया कि यह तो या तो चक्रवर्ती नरेश बनेगा या तो भिखारी बन जाएगा, सन्यासी बन जाएगा। तो इस वजह से 16 वर्ष की आयु में यशोधरा से विवाह करा दिया जाता है कि जल्दी से जल्दी विवाह करा दिया जाएगा तो गृहस्थ जीवन में चला जाएगा, फिर इसे समस्या नहीं होगी। ठीक है, लेकिन भगवान को जो होनी थी, जो मंजूर है वही होगा। ठीक है, आपके कहने से कुछ नहीं होगा। इनकी माता का नाम का बताया जाए तो इनकी माता का नाम महामाया था, जो कोलीय वंश से संबंध रखती थी। इनकी माता का देहावसान, जो देहांत हो गया था, मात्र सात दिन बाद इनकी माता का देहावसान हो गया था। इनका लालन पालन इनकी मौसी प्रजापति गौतमी जी ने किया था। इनकी मौसी का नाम क्या था? प्रजापति गौतमी। जब महामाया की मृत्यु हो जाती है तो महामाया की बहन से शुद्धोधन जी का विवाह हो जाता है। ठीक है, तो शुद्धोधन जी की जो पत्नी होती है तो महामाया की मृत्यु के बाद वो कौन होती है? प्रजापति गौतमी। और प्रजापति गौतमी अपने पुत्र की तरह ही सिद्धार्थ का लालन पालन करती है। सिद्धार्थ मतलब महात्मा बुद्ध। ठीक है, आगे बात करते हैं जब इनका विवाह किया जाता है तो विवाह के बाद इनके एक पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है। मैंने पुत्र और पुत्री जब भी कहीं पर इस्तेमाल करता हूं तो रत्न आगे लगाता हूं। मित्रों, पुत्र भी रत्न होता है, पुत्री भी रत्न होती है। हमेशा इस बात को आप गांठ बांध के रखिएगा, क्योंकि आगे आने वाले समय में आप भी गृहस्थ जीवन में जाएंगे। तो इनके पुत्र का नाम था, पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई, इनके पुत्र का नाम था राहुल। और इस राहुल का मतलब उन्होंने निकाला कि एक और बंधन। अभी तो मैं शादी में ही फंसा था, अभी तो मेरे अंदर केवल एक ही दायित्व था कि शादी था, पत्नी को संभालना है। अब पत्नी को संभालते संभालते एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हो गई। अब एक और बंधन हमारे सामने आ गया राहुल के नाम से। आगे हम गृह त्याग की बात करते हैं। मित्रों, बचपन से ही उनके मन में जब सुबह वो उठते थे, पेड़ के पत्ते जो पीले होते हैं वो उतरवा लिए जाते थे। बाहर टहलने निकलते थे तो देखते थे, अपने पिता से या अपने घुड़सवार से पूछते थे पेड़ के पत्ते पीले क्यों हो गए हैं। उन्हें दुख का कोई भी तकलीफ, मतलब दुख का एहसास ना हो, इस वजह से पेड़ के पीले पत्तों तक को शुद्धोधन हटवा देते थे उनके सुबह जगने से पहले। लेकिन होनी को क्या मंजूर था, देखिए, उन्होंने एक बार अपने सारथी जिनका नाम था चन्ना, चन्ना से उन्होंने कहा कि मैं आज नगर भ्रमण के लिए जाना चाहता हूं। तो चन्ना एक राजकुमार के वक्तव्य को नहीं काट सका और उसने जो है नगर भ्रमण के लिए हामी भर दी। और जब नगर भ्रमण में शुद्धोधन शुद्धोधन के पुत्र सिद्धार्थ जी निकलते हैं तो उन्हें सबसे पहला दृश्य, उन्हें चार दृश्य दिखाई देता है। सबसे पहला दृश्य वृद्ध व्यक्ति की दिखाई देता है। तो उस चन्ना से पूछते हैं कि ये क्या है, तो उसने बताया कि वृद्ध व्यक्ति है। क्या उन्होंने कहा कि सब कोई बूढ़ा हो जाएगा? तो उन्होंने कहा हाँ, सबको तो बूढ़ा होना ही है। दूसरा उन्होंने एक दृश्य देखा मृत व्यक्ति, तो उन्होंने कहा कि ये क्या है? उन्होंने कहा कि यह व्यक्ति मर गया है, अब इसकी जीवन लीला समाप्त हो गई है। फिर सिद्धार्थ जी ने पूछा क्या सभी लोग ऐसे मर जाएंगे? उसने कहा था हाँ, तो परम सत्य है, मरना तो सबको ही है। आगे बात करें तो एक व्यक्ति देखा बीमार, लखुटी लेकर के चल रहा है, टेक करके चल रहा है। तो उन्होंने कहा कि ये क्या है? कह रहे बीमार हो गया है। जो अंतिम दृश्य उन्होंने देखा सन्यासी, इन लोगों को तो उन्होंने जो है काफ़ी गंभीर अवस्था में देखा, लेकिन एक सन्यासी को देखा तो सन्यासी बिना बेखौफ मुद्रा में एकदम चलता हुआ चला जा रहा था, गज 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 मतलब कि मदमस्त हाथी की तरह चला जा रहा था सन्यासी व्यक्ति। तो उन्होंने पूछा यह सन्यासी व्यक्ति तो काफ़ी खुश दिखाई दे रहा है, इसके जीवन में कोई भी तकलीफ नहीं है। तो कहीं ना कहीं से उस सन्यासी व्यक्ति को देखते और इन तीनों दृश्यों को देख करके उनके मन में तकलीफ हुई कि जीवन में हमारे साथ भी ऐसा होना है। आगे जो सन्यासी व्यक्ति है, वो सन्यासी व्यक्ति जो है, जब वो सन्यासी व्यक्ति को देखते हो तो उनके हृदय में सन्यास लेने का पूरा पूरा मन बन जाता है। ठीक है, अब वो सन्यास लेने के लिए निकलते हैं। सन्यास लेने के लिए जब वो निकलते हैं तो वह जो है उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह का त्याग कर देते हैं। कितने वर्ष की अवस्था में? उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह का त्याग कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने नहीं लिखा है, लेकिन यहाँ पर देखिए लिखा है, उनका जो गृह त्याग होता है उनतीस वर्ष की आयु में होता है और इस अवस्था को महाभिनिष्क्रमण बोला जाता है। ठीक है, महाभिनिष्क्रमण। अब जब वो तुरंत निकलते हैं घर छोड़ करके, तो घर छोड़ के निकलने के बाद उन्हें डायरेक्टली ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती है। उनके जो प्रथम गुरु थे अलार कलाम उनका नाम था। वैशाली में वो पहुंचते हैं और अलार कलाम अलार कलाम से शिष्यता ग्रहण करते हैं और शिक्षा लेना प्रारंभ कर देते हैं। उसके बाद जो राजगृह में जब वो जाते हैं तो रुद्रक रामपुत्र, क्या है, रुद्रक रामपुत्र इनके द्वितीय गुरु बनते हैं। कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? तलार कलाम थे जो वैशाली में बने थे। दूसरे थे रुद्रक रामपुत्र जो राजगृह में बने थे, ये दूसरे गुरु थे। जब गुरुओं ने ज्ञान दिया तो उन, उनके ज्ञान से संतुष्ट नहीं हुए, तो इन्होंने सोचा कि भैया मुझे ज्ञान तो गुरु लोग दे रहे हैं, लेकिन ये ज्ञान मेरे किस काम का है, मैं वेद पढ़ के पुराण पढ़ के करूंगा क्या, मेरे किस काम का आएगा ये, ठीक है, उत्तर वैदिक कालीन अवस्था पढ़ के मैं क्या करूंगा। तो उस तरीके से इनके मन में जो है कुछ अलग चीज़ें चलने लगी, क्योंकि ये व्यक्ति उत्पन्न हुए थे कुछ अलग करने के लिए ही उत्पन्न हुए थे, ठीक है। आगे बात करते हैं, लगातार छह वर्षों की कठोर तपस्या के बाद पीपल के वृक्ष के नीचे बोधगया में, बिहार में बोधगया नामक स्थान में पीपल के वृक्ष के नीचे इन्हें जो है ज्ञान की प्राप्ति होती है। इन्हें पता चलता है कि ज्ञान मतलब कि जन्म और मृत्यु के बंधन से किस तरीके से हम छुटकारा पा सकते हैं। इनका मुख्य उद्देश्य था कि हमें जन्म और मृत्यु के बंधन से छुटकारा पाना है, इन्हें अमर होना था। लेकिन कोई व्यक्ति अमर नहीं होता है, हर एक व्यक्ति की मृत्यु निश्चित है, लेकिन ये अमर हो गए हैं, ठीक है, एक अच्छा काम करके अमर हुए हैं। छह वर्ष की आयु में पीपल के वृक्ष के नीचे बोधगया में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है, ठीक है। और इन्होंने जब ज्ञान इन्हें मिला तो इन्हें अंतिम लक्ष्य जो जिन्हों जि, जिसे इन्होंने budha_dharm का अंतिम उद्देश्य माना था, budha_dharm का अंतिम उद्देश्य है मोक्ष की प्राप्ति करना। मोक्ष की प्राप्ति ही budha_dharm का अंतिम उद्देश्य है, ठीक है, ऐसा कहा जाता है। आगे देखिएगा, आ, आप लोग एक चीज बताइएगा कि बुद्ध बुद्ध को जहां ज्ञान प्राप्ति हुई थी वो किस नदी के किनारे था, आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं। आगे है जो इनके प्रिय शिष्य का नाम है, प्रिय शिष्य इनके आनंद है। इनके प्रिय शिष्य का क्या नाम है? आनंद है। जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई तो इन्होंने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। कहाँ दिया था? सारनाथ, ऋषिपत्तनम के निकट सारनाथ में इन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था। अगर इनके प्रिय शिष्य का नाम बताया जाए तो इनके प्रिय शिष्य का नाम आनंद था। यहाँ से क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। सबसे पहले उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व लुम्बिनी कुशीनगर कपिलवस्तु में, मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व कुशीनगर में। पिता शुद्धोधन थे, कपिलवस्तु के राजा थे। माता महामाया थी, कोली वंश की थी। पत्नी का नाम क्या था? यशोधरा था। सोलह वर्ष की आयु में जिनसे विवाह हो गया था। पुत्र का नाम राहुल था, जिसका अर्थ होता है एक और बंधन। गृह त्याग इन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में का किया था, जिसे महाभिनिष्क्रमण बोला जाता है। इन्होंने चार दृश्य देखा था। इनके प्रथम गुरु अलार कलाम थे जो वैशाली में बने थे। इनके द्वितीय गुरु कौन थे? रुद्रक रामपुत्र थे राजगृह में। इनके ज्ञान की प्राप्ति बोधगया में हुई थी, पैंतीस वर्ष की आयु में हुई थी। छह वर्ष के कठोर तपस्या के बाद पीपल के वृक्ष के नीचे हुआ था। इनके प्रिय शिष्य का नाम आनंद था और इन्होंने प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, ठीक है। तो इस चीज़ों को आपको रिलेट कर लीजिएगा, अच्छे से पढ़ लीजिएगा। आगे कुछ बात करते हैं, जब इनके कुछ प्रतीक चिन्ह हैं, इनके कार्य कार्य के प्रतीक चिन्ह, जैसे इनका जब जन्म हुआ था तो जन्म के समय इस सात कदम डोल, सात कदम चल दिए थे और वहां सात कदम चलने के उपरांत कमल का पुष्प पल्लवित हो गया था। तो इस वजह से कहा जाता है इनके जन्म का जो प्रतीक चिन्ह है वो कमल का पुष्प है और साण है। क्या है? साण है, ठीक है।
आगे बात करते हैं, जब इन्होंने गृह त्याग किया था तो गृह त्याग घोड़ा के माध्यम से किया था, तो कहा जाता है इनके गृह त्याग का प्रतीक चिन्ह क्या है, घोड़ा है। आगे बात करते हैं इनके ज्ञान, इनके ज्ञान की प्राप्ति पीपल के वृक्ष के नीचे हुई थी, तो ज्ञान की प्राप्ति का प्रतीक चिन्ह पीतल होता है, पीपल होता है। इन्हें जब निर्वाण की प्राप्ति हुई, निर्वाण मतलब जब ये मृत्यु हो गई, इनकी मृत्यु की मृत्यु हो गई, ये मोक्ष को प्राप्त हो गए, तो उसे जो है इन्हें पद चिन्ह, पद चिन्हों से बताया जाता है कि उनके पद चिन्ह कहीं पर ले लिए गए और उसे बना दिया गया, ठीक है। तो जन्म को कमल और साण से, गृह त्याग को घोड़ा से, ज्ञान को पीपल से, निर्वाण को पद चिन्ह से। निर्वाण का मतलब होता है जब मर गए थे, ठीक है। आगे बात करते हैं, अभी तक बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म की स्टार्टिंग हो चुकी है। budha_dharm में क्या होता है, budha_dharm में केवल भिक्षु ही भिक्षु रहते हैं, अर्थात इनमें महिलाओं का प्रवेश नहीं होता है। लेकिन अपने प्रिय शिष्य आनंद जी के कहने पर इन्होंने वैशाली में प्रथम शिष्या प्रजापति गौतमी को प्रवेश दे दिया। ये नहीं चाहते थे, ये अगर ये कहते थे कि अगर जो है budha_dharm में महिलाएं आ जाएंगी तो बौद्ध धर्म जल्द ही समाप्त हो जाएगा, ठीक है। और इनका कहना भी सही हुआ, budha_dharm में जैसे ही महिलाएं आई budha_dharm अपने पतन की अवस्था में धीरे-धीरे चलने लगा। इन्होंने कहा कि budha_dharm में हम जो है निर्वस्त्र होकर के रहेंगे और महिलाएं जो है निर्वस्त्र होकर रह नहीं सकती थी। इस वजह से जो है अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर इन्होंने बहुत दबाव आनंद जी ने बनाया, तो इन्होंने वैशाली में महिलाओं का प्रवेश करा दिया। और इनकी जो प्रथम शिष्या थी उनका नाम था प्रजापति गौतमी। क्या नाम था? प्रजापति गौतमी। वैशाली में ही इनकी दूसरी जो शिष्या बनी थी उनका नाम था अमरपाली। अमरपाली क्या थी? अमरपाली जो है एक वैश्या हुआ करती थी जो बुद्ध के, बुद्ध के उपदेशों से इतना ज़्यादा प्रभावित हुई कि वो अपनी वैश्यावृत्ति छोड़ करके बौद्ध धर्म को अपना लिया, ठीक है। तो बुद्ध इतने ज़्यादा शक्तिशाली थे कि एक वैश्या की वैश्यावृत्ति को छुड़वा दिए। आम्रपाली एक वैश्या थी। आगे बात करते हैं सबसे ज़्यादा इनका उपदेश, जो सबसे ज़्यादा इन्होंने उपदेश दिया है वो श्रावस्ती में रह करके दिया है। एक बार की बात है, श्रावस्ती किसी काम से गए थे, अब हम कहानी नहीं बताएंगे, लेकिन श्रावस्ती जब पहुंचते हैं वहां पे छः महीने लगातार बरसात होने लगता है। तो श्रावस्ती में रुक करके उन्होंने श्रावस्ती के लोगों को उपदेश दिया। तो सबसे ज़्यादा उपदेश इन्होंने कहा दिया था, श्रावस्ती में दिया था। अगर बात की जाए इनका अंतिम उपदेश, इन्होंने अपना अंतिम उपदेश किसे दिया था? इन्होंने अपना अंतिम उपदेश सुभद नाम के अपने एक शिष्य को दिया था। किसे दिया था? सुभद नाम के एक शिष्य को दिया था। ये जितनी चीजें मैंने बताया अभी तक के लिए, यह चीजें जो है budha_dharm के, बुद्ध की प्राचीन जीवन की कहानी है, बुद्ध के जीवन की कहानी है। अब इसके बाद हम budha_dharm के बारे में अब अध्ययन करते हैं कि जब budha_dharm की, बुद्ध ने धर्म की उत्पत्ति कराई तो उस धर्म में क्या-क्या उन्होंने बताया। उन्होंने सबसे पहले बताया कि भैया चार आर्य सत्य हैं। उन्होंने चार आर्य सत्य का प्रतिपादन किया। ये चार आर्य सत्य क्या थे, इस पे लिखा गया है। सबसे पहले उन्होंने बताया कि संसार दुखों से भरा हुआ है। क्या है? संसार दुखों से भरा हुआ है, पहला आर्य सत्य यही है। दूसरा आर्य सत्य है, एक दुख आपके सामने नहीं आएंगे, पूरे दुखों का समुदाय आपके सामने आ जाएगा, दूसरा आर्य सत्य है। तीसरा आर्य सत्य है, अगर दुख है, दुख का समुदाय है तो दुख का निरोध भी है। निरोध का मतलब क्या है? दुख को रोकना भी है, दुख का रोकना भी है। आगे बात करते हैं, अगर दुख निरोध है तो दुख निरोध का मार्ग भी है, ठीक है।
पहले दुख है, उसके बाद दुखों का समुदाय है, दुख निरोध है, दुख निरोध का मार्ग भी है। यही इनके चार आर्य सत्य बताए गए थे, ठीक है। तो उम्मीद है कि इन चारों आर्य सत्यों से कभी कभार क्वेश्चन पूछा गया है तो आप सभी लोग समझ चुके होंगे। आगे हम बात करते हैं, इन्होंने अष्टांगिक मार्ग का उल्लेख किया है। अष्टांगिक मार्ग का मतलब क्या होता है? इन्होंने आठ ऐसे मार्ग बताए हैं जिस पर चल करके एक व्यक्ति अपने जीवन को सफल बना सकता है, जिस पर चल करके एक व्यक्ति अपने जीवन में मोक्ष की प्राप्ति कर सकता है। इस अष्टांगिक मार्गों का किस तरीके से हमें अध्ययन करना है, ध्यान से देखिएगा। सम्यक दृष्टि, सम्यक मतलब होता है सही दृष्टि, सम्यक का मतलब है सही, ठीक है, सम्यक मतलब सही, सही दृष्टि रखनी चाहिए। एक बार जो संकल्प आपने ले लिया उस संकल्प को सही रखिए, सम्यक संकल्प। सम्यक वाक, जो आप बोलिए उसे बहुत तौल करके बोलिए, क्योंकि पंडित प्रताप नारायण मिश्र ने कहा है कि बात ही हाथी पाइए, बात ही हाथी पाओ। बात को बहुत तौल करके बोलना चाहिए। बात से ही आप राजा के द्वारा पुरस्कार प्राप्त कर सकते हैं और बात से ही आप हाथी के पैर के नीचे भी जा सकते हैं, ये भी सत्य है। इन्होंने उस समय प्रतिपादन किया था सम्यक वाक, सही बोलिए, सम्यक कर्म, सही कर्म करिए, सम्यक आजीव, सम्यक तरीके से जीवन जिए, सम्यक व्यायाम, सम्यक तरीके से अपने शरीर का व्यायाम करिए, सम्यक स्मृति, सम्यक तरीके तरीके से सही तरीके से किसी चीज को याद रखिए, सम्यक समाधि, अगर आप समाधि की मुद्रा में बैठते हैं तो सही तरीके से समाधि की मुद्रा में बैठे। तो ये आठ अष्टांगिक मार्ग उन्होंने बताया था। अब इस अष्टांगिक मार्ग से क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा कि सम्यक व्यायाम क्या है, ठीक है। एक बार आप इसे रिकॉल कर लीजिए, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्म, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि, ये अष्टांगिक मार्ग है। आगे budha_dharm में त्रिरत्न भी दिया गया है। budha_dharm में त्रिरत्न कितने हैं? त्रिरत्न का मतलब होता है budha_dharm के तीन रत्न हैं। वो तीन रत्न कौन कौन से हैं? पहला है बुद्ध, दूसरा है धम्म, तीसरा है संघ। बुद्ध, धम्म और संघ के मेल से बुद्ध, बुद्ध मतलब क्या है? बुद्ध मतलब ज्ञान होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि बुद्ध शब्द का वास्तविक अर्थ क्या होता है, तो बुद्ध शब्द का वास्तविक अर्थ होता है बुद्धिमान व्यक्ति, प्रबुद्ध व्यक्ति, ठीक है। बुद्ध शब्द का वास्तविक अर्थ होता है प्रबुद्ध व्यक्ति, बुद्धिमान व्यक्ति, ठीक है। तो बुद्ध होगा। धम्म का मतलब क्या है? धम्म का मतलब होता है धर्म, और संघ का मतलब क्या होता है? संघ का मतलब होता है समूह। बुद्ध, धर्म और संघ, ये तीनों जो है इनके त्रिरत्न बताए गए हैं। और budha_dharm का, बौद्ध धर्म का अंतिम उपदेश क्या होता है? परम लक्ष्य की, परम लक्ष्य इनका होता है मोक्ष की प्राप्ति। एक चीज मैंने यहाँ पे छोड़ दिया था, एक चीज क्या था, जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो उन्हें बुद्धत्व कहा गया। बुद्धत्व का मतलब क्या हुआ? अब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई, ज्ञान की प्राप्ति के समय इन्हें बुद्धत्व कहा गया। अब हम आते, आगे आते हैं कि जब अब, अ, कुछ दिनों के बाद चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में, अ, अ, गौतम बुद्ध जी की मृत्यु हो जाती है, तो उस, उसके बाद क्या होता है, अ, इनके, अ, बौद्ध धर्म में जो है कई तरीके से लोगों के आ-, आचार व्यवहार और मान-, मानसिक रूप से ये लोग जो है दो भागों में विभाजित हो जाते हैं, हीनयान और महायान शाखा में विभाजित हो जाते हैं। अब इसे हम आगे पढ़ने का ईस्वी पूर्व भगवान बुद्ध की मृत्यु हो जाती है, तो भगवान बुद्ध की मृत्यु के बाद जो budha_dharm में जो सीरियस नेता होते थे, जो वरिष्ठ नेता होते थे, नेता मतलब धर्म के जो नेता होते थे, वो अपने अपने हिसाब से धर्म को प्रचारित करना प्रारंभ कर देते हैं, अपने अपने धर्म, अपने अपने विचार से धर्म को चलाना शुरुआत कर देते हैं।
तिरासी
तो लाजमी है कि जब कोई भी नेता मर जाता है तो नेता उस पार्टी में विखंडन शुरू हो जाता है। तो विखंडन इसी तरीके से बौद्ध_धर्म में भी हुआ, हीनयान और महायान में, उसके आगे हम पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम एक चार्ट को पढ़ लेते हैं जिसके जिसके बारे में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि बौद्ध संगीतियों का जो आयोजन हुआ था वो कहाँ कहाँ पर हुआ था और किसके किसके शासनकाल में हुआ था। ये बौद्ध संगीतियाँ क्या होती थी? budha_dharm, बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रत्येक सौ वर्ष के बाद बौद्ध संगीतियों का आयोजन हुआ। इसमें budha_dharm के प्रचार और प्रसार, budha_dharm की शिक्षाओं को लोगों तक पहुंचाने का प्रयत्न एक, एक प्रयत्न किया जाता था, जिसे बौद्ध संगीति के नाम से जाना जाता है। सबसे जो पहली जो बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था वो भगवान बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी में हुई थी और चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में ही राजगृह में अजात शत्रु के शासनकाल में, यहाँ पर जो व्यक्ति है, जो राजा है, उनका नाम लिखा गया है, ये स्थान का नाम है और ये जो है राजा का नाम है, ठीक है, स्थान और राजा। राजगृह नामक स्थान पे अजातशत्रु के शासनकाल में महाकश्यप, क्या नाम था, जो इसके अध्यक्ष थे, जो इस संगीति के अध्यक्ष थे, उनका नाम था महाकश्यप। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व राजगृह में अजातशत्रु के शासनकाल में महाकश्यप की अध्यक्षता में हुई थी। आगे बात करते हैं तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, मैंने कहा था सौ वर्ष के बाद, अमूमन सौ वर्ष के बाद ऐसा होना प्रस्तावित था। दूसरा जो, दूसरा जो बौद्ध संगीति का आयोजन होता है वैशाली में होता है और इसके जो शासनकाल जो राजा होते थे कालाशोक के नेतृत्व में किया जाता है। लेकिन इसके जो अध्यक्ष बनाए जाते हैं, द्वितीय बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे, उनका नाम था सवाकामी। क्या नाम था? सवाकामी। उसके बाद तीसरा जो बौद्ध संगीति का आयोजन होता है वो दो सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व होता है। दो सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व मौर्य वंश का साम्राज्य चल रहा था पूरे भारत देश में, पाटलिपुत्र में। पाटलिपुत्र एक मगध वाला एरिया था, ठीक है। उसी पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में मोगलीपुत्तिस, क्या नाम था, मोगलीपुत्तिस की अध्यक्षता में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। ये प्रथम बौद्ध संगीति है, ये द्वितीय बौद्ध संगीति है, ये तृतीय बौद्ध संगीति है और ये चतुर्थ बौद्ध संगीति है। चार बौद्ध संगीतियां हुई थी, ठीक है। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दो सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व पाटलिपुत्र में अशोक की अध्यक्ष, अशोक के राजा काल में मोगलीपुत्तिस की अध्यक्षता में होता है। आगे बात करते हैं चौथी जो बौद्ध संगीति का आयोजन होता है वो बहुत दिनों के बाद होता है, एक सौ दो ईस्वी में। कब होता है? ईस्वी में। अब ये तो ईस्वी से पहले था, चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व, दो सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व। लेकिन जो चतुर्थ बौद्ध संगीति है इसका आयोजन जो है एक सौ दो ईस्वी में होता है, कुंडलवन में होता है। और कुंडलवन कहाँ पे है? कश्मीर में है। और इस समय जो राजा थे उनका नाम था कनिष्क, ठीक है। कनिष्क के नेतृत्व में होता है, लेकिन इसके जो अध्यक्षता करते हैं उनका दो लोग इसके अध्यक्ष और उपाध्यक्ष बनते हैं। एक थे वसुमित्र, वसुमित्र इसके अध्यक्ष बनते हैं और अश्वघोष इसके उपाध्यक्ष बनते हैं, ठीक है। चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन 102 ईस्वी पूर्व, 102 ईस्वी में, पूर्व नहीं है, कुंडलवन नामक स्थान में कनिष्क राजा थे, वसुमित्र की अध्यक्षता और अश्वघोष की उपाध्यक्षता में होता है। तो उम्मीद करता हूं चार्ट आप लोगों ने अच्छे से समझ लिया होगा, ठीक है। अब यहां पर एक चीज मैंने ऊपर लिख दिया है, इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, कभी-कभी वन लाइनर में पूछा जाता है कि गांधार कला का संबंध बौद्ध धर्म से है, ठीक है। गांधार कला आप सभी लोग जानते हैं कई शैलियों में, एक नागर शैली है, एक मथुरा शैली है, इसी तरीके से एक गांधार शैली है। तो गांधार एक क्या है, तो एक निर्माण कराने की शैली है, मंदिर, मंदिरों का निर्माण कराने की एक शैली होती थी, एक नियम होता था। तो वही जो गांधार शैली है, गांधार कला है, इसका संबंध जो है बौद्ध धर्म से। क्यों है? क्योंकि जब बौद्ध धर्म का प्रचार अच्छे तरह, अच्छे तरीके से हो रहा था, बौद्ध धर्म अपने चरमोत्कर्ष पर था, तो उस समय जो है प्रयास यही रहता था कि गांधार शैली में सभी चीज़ें बनाई जाती थी, ठीक है। तो गांधार शैली का संबंध किससे है? बौद्ध धर्म से है, ठीक है। यहाँ पर मैंने तीन चीज़ें लिखी हैं, एक लिखा है चैत्य, एक लिखा है स्तूप और एक लिखा है विहार। इन चैत्य, स्तूप और विहार से कभी-कभी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है कि चैत्य क्या है, स्तूप क्या है और विहार क्या है। मित्रों जो चैत्य होता है, चैत्य जो है बौद्धों के पूजा घर को कहा जाता है। जो बौद्धों के पूजा घर होता है उसे हम क्या बोलते हैं? चैत्य बोलते हैं। आगे है स्तूप। स्तूप में क्या होता है, बुद्ध के जो अवशेष थे, बुद्ध के जो शरीर के अवशेष थे, उस शरीर के अवशेष को कहीं-कहीं पर रख करके एक मंदिर नुमा आकृति की संरचना कराई गई। उस मंदिर नुमा आकृति की जो संरचना कराई गई, उस संरचना को क्या कहा गया? स्तूप कहा गया। जहां बुद्ध के अवशेष रखे जाते थे, जहां बुद्ध के अवशेष रख करके उसके ऊपर मंदिर नुमा संरचना कराई जाती थी, उसे कहा जाता था स्तूप। और चैत्य किसे कहा जाता था? चैत्य, चैत्य जो है बौद्धों का पूजा घर हुआ करता था, वहां पे बैठ करके वो लोग पूजा पूजा करते थे, ठीक है। जो आगे लिखा गया है विहार, ये विहार जो है बौद्ध भिक्षुओं के रहने का स्थान होता था, ठीक है। एक तरीके से बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थान होता था। यहाँ से कभी-कभी क्वेश्चन पूछा गया है कि चैत्य से आप क्या समझते हैं, या स्तूप से आप क्या समझते हैं, या विहार से आप क्या समझते हैं। क्वेश्चन आपकी परीक्षा में यहाँ से आ सकता है। क्वेश्चन तो सबसे ज्यादा यहाँ से पूछा जाएगा। प्रथम, द्वितीय और तृतीय, चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन और इसके राजा कौन थे या किसके शासनकाल में हुआ था या किसकी अध्यक्षता में हुआ था, क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है। और ये क्वेश्चन काफी बार यूपी ट्रिपल एस में पूछा गया है। गांधार शैली का संबंध या बौद्ध धर्म का संबंध किस शैली से है, तो गांधार शैली से है, ठीक है। आप सभी लोगों को मैंने पहले भी अवगत कराया था, अगर नहीं बोला है तो आप समझ लीजिए। जब बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हमारे भारत देश में हो रहा था तो उस समय आम जनमानस की एक भाषा हुआ करती थी, उस भाषा को हम पाली भाषा कहते हैं, ठीक है। तो बौद्धों के जो भी ग्रंथ आपको मिलेंगे वो किस भाषा में मिलेंगे, तो पाली भाषा में मिलेंगे। आप लोग ध्यान रखिएगा कि बौद्धों के जितने भी ग्रंथ मिलेंगे पाली भाषा में मिलेंगे, ठीक है। और पहले मैंने बताया कि जब budha_dharm की, बुद्ध जी की मृत्यु हो जाती है तो यह जो है दो शाखाओं में विभाजित हो जाता है। एक शाखा है हीनयान, एक शाखा है महायान। अब हीनयान और महायान आपस में बट जाते हैं। हीनयान शाखा के लोग रूढ़िवादी होते हैं। रूढ़िवादी का मतलब क्या होता है, हम बुद्ध के द्वारा बताए गए नियमों पर ही चलेंगे, उसमें कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। रूढ़िवादी विचारधाराओं पर थे, बुद्ध के द्वारा चलाए गए कथनों पर ही चलते थे। अब यहाँ पर महायान शाखा में क्या हुआ, महायान शाखा में जो है ये लोग परिवर्तन का समर्थन करते थे। यहाँ पर ये लोग नियम को नहीं बदलना चाहते थे, वो चाहते थे कि बुद्ध जिस तरीके से नियम दे करके गए हैं उसी नियम पर हमें काम करना है। लेकिन महायान शाखा के लोग परिवर्तन के समर्थन होते थे। वो कहते थे कि समय के साथ साथ धर्म में कोई न कोई परिवर्तन जो समाज के हित में हो, जन कल्याण के हित में हो, वो समर्थन, वो परिवर्तन होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे क्या था, ये लोग मूर्ति पूजा के विरोधी थे। हीनयान के लोग, हीनयान के लोग बुद्ध को एक भगवान नहीं मानते थे। हीनयान के लोग क्या कहते थे कि भगवान बुद्ध एक व्यक्तित्व थे। लेकिन यहाँ पर महायान शाखा के जो लोग थे, महायान शाखा के लोग भगवान को बुद्ध, मतलब कि बुद्ध को जो है भगवान के रूप में मानते थे और उनकी मूर्ति बना करके पूजा करते थे। ठीक है, लेकिन हीनयान के लोग बुद्ध को भगवान नहीं मानते थे। वो कहते थे कि भगवान नहीं थे, एक व्यक्तित्व थे जिन्होंने हमें समाज में रहने का एक सीख सिखाया। तो ये लोग उनकी मूर्ति नहीं बनाते थे। लेकिन जब महायान के भगवान हो गए तो इन्होंने मूर्ति बना करके पूजा पाठ करना प्रारंभ कर दिया। भगवान बुद्ध की मूर्ति आप लोगों ने देखा होगा, भगवान बुद्ध की मूर्ति हर जगह पे होती है। तो मूर्ति पूजा का लोग, ये लोग विरोध करते थे, महायान के लोग मूर्ति पूजा का विरोध नहीं करते थे। आगे बात करते हैं जो हीनयान शाखा था, हीनयान शाखा श्रीलंका में, बर्मा में, थाईलैंड में इत्यादि दक्षिणी देशों में हीनयान शाखा का प्रभाव रहा। जो महायान शाखा था, महायान शाखा का प्रभाव उत्तर भारत में, चीन में, जापान में, इस, इस एरिया में, मतलब उत्तर भारत की तरफ वाले एरिया में सबसे ज़्यादा महायान था। ऊपर जब आप भारत को इस तरीके से बनाएंगे, भारत को आप जब इस तरीके से बनाएंगे, ऊपर वाले एरिए में यहाँ पर महायान था और नीचे वाले एरिए में हीनयान था। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं मित्रों, सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने जो है budha_dharm को बिल्कुल सटीकता से समझाने का प्रयास किया है। budha_dharm में अभी बहुत सारी चीज़ें हैं मैंने जो, बहुत गहराई से नहीं बताया है, लेकिन इतना ज़रूर है कि यही से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। सबसे पहली बात, एक, एक चीज़ आप समझिएगा, बोधिसत्व एक, एक शब्द आपको मिलेगा, कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है तो मैं आपको बता देता हूं। एक शब्द पूछा जाता है बोधिसत्व। बोधिसत्व का मतलब क्या होता है? ऐसा व्यक्ति जो, ऐसा व्यक्ति जो निर्वाण प्राप्त कर लिया हो और दूसरों को निर्वाण प्राप्ति करने में मदद करता है, वह बोधिसत्व कहलाता है। निर्वाण का मतलब क्या होता है? मोक्ष। अब भैया जो मोक्ष की प्राप्ति कर लिया है, जो मर गया है, वो दूसरों को मरने में मदद कैसे कर सकता है? लेकिन ये परिभाषा है, ध्यान रखिएगा। बोधिसत्व का मतलब यह है कि जो व्यक्ति निर्वाण को प्राप्त कर लिया है वो दूसरे अज्ञानी व्यक्ति को ज्ञान दे करके इस, इस तरीके से मेहनत करिए, कर्म करिए, आप भी निर्वाण की प्राप्ति कर लेंगे, मोक्ष की प्राप्ति कर लेंगे, यही बोधिसत्व कहलाता था। ठीक है, एक वज्रयान शाखा होती है बोधि, बौद्ध धर्म में एक वज्रयान शाखा होती है। उस वज्रयान शाखा के बारे में हम अलग से कभी डिटेल में चर्चा करेंगे। अब हम आपको बताते हैं बुद्ध धर्म धीरे धीरे पतनों अवस्था में चली आई थी, क्योंकि जब आनंद ने कहा था कि बुद्ध धर्म में महिलाओं का प्रवेश किया जाए तो भगवान बुद्ध ने उस समय ही कह दिया था, अगर बुद्ध धर्म में महिलाओं का प्रवेश किया जाता है कि यह धर्म, तो यह धर्म एक हजार एक हजार वर्ष से ज़्यादा नहीं चलने वाला है। और वही हुआ। अब उनकी मृत्यु के बाद यह धर्म पूरी तरीके से धराशायी हो गया और इस धर्म अपने पतनोन्मुख अवस्था में चला गया। अब इसमें क्या होने लगा, अब इसमें जो है जादू टोना जंतर मंतर वाला सिस्टम शुरू हो गया। उत्तर वैदिक काल में जादू टोना जंतर मंतर से लोग इतने प्रभावित हो गए थे कि बौद्ध धर्म को आसानी से स्वीकार कर ले रहे थे। बौद्ध धर्म को आसानी से, बौद्ध धर्म में जब वही कुरीतियाँ आने लगती हैं, लोग जादू टोना जंतर मंतर पे विश्वास करने लगते हैं, तो धीरे धीरे लोग कहते हैं भैया बौद्ध धर्म को छोड़िए, हमारा अपना पुराना धर्म ही सही था। तो गुप्त काल में आते आते लोग फिर से अपने हिंदू धर्म को अपनाने लगते हैं और बौद्ध धर्म का परित्याग करने लगते हैं। ठीक है, तो धीरे धीरे अब आगे हम जब जैन धर्म पढ़ाएंगे, जैन धर्म के बाद आपका गुप्त काल शुरू होगा। इसी तरीके से धीरे धीरे एक टॉपिक वाइज मैं पूरा तरीके से कंप्लीट कराने का प्रयास करूंगा। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब के माध्यम से हमारा सपोर्ट करिएगा। और जो भी अगर मुझसे कोई गलती होती है, मैं जानबूझ के तो कोई गलती नहीं करूंगा, क्योंकि इस समय जिस स्थान पे मैं खड़ा हूं यह स्थान जो है शिक्षक का होता है और आप हमारे सामने, आप हमारे सामने शून्य हैं। एक शिक्षक का दायित्व तो होता है कि उसके सामने जो व्यक्ति पढ़ रहा हो, चाहे कितनों भी बड़ा विद्वान हो, मैं मानता हूं आप हमारे सामने शून्य हैं। और एक छात्र का भी यही दायित्व होता है, अगर आप, अगर आप हमसे पढ़ रहे हैं तो आप समझिए मैं अपने आप में परिपूर्ण हूं तभी आपको पढ़ा रहा हूं। इस चीज़ को अपने कपोल कल्पित दिमाग में रखिएगा, इसी तरीके से आप पढ़ाई कर सकते हैं। अगर शिक्षक है तो शिक्षक को पूर्ण दर्जा मिलना चाहिए, अगर छात्र है तो कोरे कागज की तरह पढ़ना चाहिए, तभी जाकर के अगर आपके मन के अंदर ईगो आ गया कि मैं इनसे ज़्यादा जानता हूं तो कहीं ना कहीं आप अपनी परीक्षाओं में कोई कोई प्रश्न छूट जाएंगे। ठीक है, तो ज़्यादा बातें न करते हुए मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ। लाइक शेयर सब्सक्राइब आपको जरूर करना है।